तो hello friends, welcome back to another new video. तो इस वीडियो में गाइस मैं आपको डिटेल में बताने वाला हूँ कि एमबीए स्टूडेंट्स को अपना जो scholarship फॉर्म है वो किस टाइप से जो है वो फिल करना है। अगर आपने इससे पहले कभी फॉर्म फिल किया होगा तो आपको क्या चेंजेस करना पड़ेगा, अगर आप first time scholarship form fill कर रहे हो तो क्या आपको चेंजेस करना पड़ेगा, ये सब कुछ मैं आपको इस वीडियो में जो है वो डिटेल में बताने वाला हूँ ताकि आपको कोई भी जो प्रॉब्लम है वो ना आए एंड टाइम पर आपको जो scholarship के पैसे है वो मिल जाए। इसके अलावा गाइस बहुत सारे स्टूडेंट्स को scholarship के फॉर्म से रिलेटेड बहुत सारे डाउट्स आते हैं एंड वो डाउट्स बहुत ज़्यादा होते हैं। तो अगर आपको पर्सनली मुझे कोई भी जो डाउट है वो पूछना है तो मैंने गाइस मेरे ऐप पे डायरेक्ट कॉल का जो ऑप्शन है वो डाल दिया है। तो अगर आपको कोई भी क्वेश्चन होगा तो ऐप पे जाके डायरेक्ट कॉल का जो स्लॉट है वो बुक कर लेना। तो इससे गाइस हमारी डायरेक्ट बात हो जाएगी एंड आपको जो भी क्वेश्चन होगा वो क्वेश्चन आप मुझे डायरेक्टली जो है वो पूछ पाओगे, ठीक है। तो चलिए गाइस देखते हैं अब कि कैसे हमें अपना एमबीए का जो scholarship फॉर्म है वो फिल करना है। तो scholarship का फॉर्म फिल करने के लिए गाइस आपको आ जाना है महाडीबीटी की ऑफिशियल वेबसाइट पर, जो लिंक है वो मैं आपको जो है वो डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, ठीक है। अब आप में से कुछ स्टूडेंट्स ऐसे होंगे जिन्होंने पहले भी अपना जो scholarship फॉर्म है वो अपने अंडर ग्रेजुएशन या फिर टेंथ एंड ट्वेल्थ में जो है वो फिल किया होगा। तो अगर आप ऐसे स्टूडेंट हो तो जो आईडी पासवर्ड आपने तब यूज़ किया था वही आपको यहाँ पे यूज़र नेम एंड पासवर्ड डाल के जो है वो लॉगिन कर देना है। अगर आप वो भूल गए होगे तो आप forgot user name and password करके उसे रिकवर भी जो है वो कर सकते हो। बट अगर आप एक ऐसे स्टूडेंट हो जिन्होंने कभी भी अपना scholarship फॉर्म जो है वो फिल नहीं किया है तो ऐसे कंडीशन में गाइस आपका कोई भी लॉगिन आईडी या फिर पासवर्ड जो है वो नहीं होगा। तो इस कंडीशन में आपको क्या करना है, आपको न्यू एप्लीकेंट रजिस्ट्रेशन के ऊपर जो है वो क्लिक करना है। इसके ऊपर क्लिक करने के बाद गाइस यहाँ पे आपको अपनी सारी जो बेसिक डिटेल्स है वो ऐड कर देना है। फिर यहाँ पे आपको आधार कार्ड नंबर, एड्रेस, ये सारी चीज़ें जो है वो पूछी जाएगी, तो ये फिल कर देना। एंड यहाँ पे गाइस आपको अपना एक जो यूज़र नेम एंड पासवर्ड जो है वो सेट करना है एंड कंफर्म करके मोबाइल नंबर पे ओटीपी आएगा एंड उसे सेव कर देना है। तो इससे क्या होगा कि आपकी महाडीबीटी के पोर्टल के ऊपर एक जो आईडी है वो बन जाएगी। साथ ही में गाइस आपको एक जो यूज़र नेम एंड पासवर्ड जो है वो मिल जाएगा, जो कि आपको यहाँ पे जो है वो फिल करना पड़ेगा एंड लॉगिन करना पड़ेगा, ठीक है। तो ये हो गया न्यू स्टूडेंट्स के लिए एंड जो पहले से जिन्होंने फिल किया उन्हें वही लॉगिन आईडी एंड पासवर्ड डाल के जो है वो लॉगिन कर देना है, ठीक है। लॉगिन होने के बाद गाइस सबसे पहले आपको कुछ इस टाइप का जो इंटरफेस है वो देखने को मिलेगा। जिनका फर्स्ट टाइम जो scholarship फॉर्म है वो फिल कर रहे होंगे उनका यहाँ पे अभी ज़ीरो परसेंट होगा, जिन्होंने इसके पहले फिल किया होगा उनका अभी भी कुछ ऐसा ही जो है वो दिख रहा होगा, ठीक है। अब सबसे पहले गाइस यहाँ पे आके क्या करना है, आपको माई अप्लाइड स्कीम के ऊपर जो है वो क्लिक करना है एंड यहाँ पे देखना है कि कोई ऐसी एप्लीकेशन तो नहीं है जो लास्ट ईयर आपने फिल किया था वो अंडर स्क्रूटिनी अभी भी है, तो पहले ये चेक करना। अगर अंडर स्क्रूटिनी है तो फिर गाइज आप इस साल का scholarship फॉर्म जो है वो फिल नहीं कर पाओगे जब तक वो अंडर स्क्रूटिनी का स्टेटस जो है वो चेंज नहीं होता। जो पहली बार भर रहे हो उनको तो कोई प्रॉब्लम नहीं है, बट जिन्होंने पहले भरा होगा तो एक बार यहाँ पे जो है वो चेक कर लेना। अगर यहाँ पे कुछ भी नहीं दिख रहा है तो मतलब आप आराम से अपना जो फॉर्म है वो भर सकते हो, ठीक है। तो ये हो गया। इसके बाद गाइस फिर यहाँ पे आपको एक प्रोफाइल का जो बटन है वो मिलेगा, इसके ऊपर आपको जो है वो कर देना है क्लिक।
इसके ऊपर क्लिक करने के बाद एक नोट आएगा जो कि आप अच्छे से पढ़ लो एंड फिर ओके के बटन पे जो है वो कर देना क्लिक। यहाँ पे गाइस सबसे पहले हमें अपनी जो पर्सनल इन्फॉर्मेशन है वो अपडेट करनी होती है। तो जो पहली बार भर रहा होगा उससे अपनी सारी जो डिटेल्स है वो यहाँ पे जो है वो डालना होगा। जिन्होंने इसके पहले फॉर्म भरा होगा उनकी पहले से ही सारी जो डिटेल्स है वो यहाँ पे अपडेटेड होगी। तो यहाँ पे आपको ज़्यादा जो चेंजेस है वो करने की ज़रूरत नहीं है, ठीक है। बेसिक्स अपनी सारी जो डिटेल्स है वो डाल देना। बहुत सारे स्टूडेंट्स को ये प्रॉब्लम आता है कि कास्ट सर्टिफिकेट में वहाँ पे बारकोड एंड सर्टिफिकेट नंबर पूछा जाता है, तो आपको जो बारकोड है उस पर नो करना है एंड बस सर्टिफिकेट नंबर जो है वो डालना है, ठीक है। एंड बाकी फिर यहाँ पे आपको जितनी भी डिटेल्स पूछी गई है वो सारी जो डिटेल्स है वो यहाँ पे आपको जो है वो फिल करना है। एंड सभी स्टूडेंट्स को अपना जो इनकम सर्टिफिकेट है जो इस साल का अपडेटेड रहेगा वो आपको यहाँ पे जो है वो अपडेट करना है। एंड बैंक डिटेल्स में अपनी अपनी सारी जो इन्फॉर्मेशन है वो जो है वो अपडेट करना है, ठीक है। अब यहाँ पे मैं इसलिए शो नहीं कर रहा हूँ because अगर मैं शो करूँगा तो वीडियो जो है वो डिलीट हो जाएगा, because वो यूट्यूब पॉलिसी के बाहर जाता है तो वो डिलीट कर देते हैं बिना बात का, तो दो तीन ऐसे ही डिलीट हो गए मेरे वीडियो, तो इसलिए मैंने हाइड किया है। बट मैं आपको यही बता रहा हूँ कि जो भी डिटेल्स यहाँ पे पूछी गई है वो डिटेल्स यहाँ पे आपको डाल देना है। एंड जो इनकम सर्टिफिकेट है वो आपको यहाँ पे जो है वो अपडेटेड इनकम सर्टिफिकेट जो है वो डाल देना है इस साल की, ताकि आपको scholarship जो है वो मिल जाए, ठीक है। एंड सारी डिटेल्स डालने के बाद आपको सेव के बटन पे जो है वो नीचे कर देना है क्लिक। सेव पे क्लिक करने के बाद गाइस फिर यहाँ पे आपको एड्रेस डिटेल्स जो है वो पूछी जाएगी, तो आपको अपनी जो एड्रेस डिटेल्स है वो डालने देना है, परमानेंट एड्रेस एंड अभी आप जहाँ पे भी रह रहे हो उसका एड्रेस आपको यहाँ पे जो है वो डालना है, ठीक है। ये डालने के बाद फिर से सेव के बटन पे जो है वो क्लिक करना है। एंड फिर गाइज यहाँ पे आपको अदर इन्फॉर्मेशन में पूछा जाएगा कि आपके फादर क्या करते हैं, मदर क्या करता है, एंड उसके बारे में सारी जो चीज़ है वो आपको यहाँ पे जो है वो फिल कर देना है, ठीक है। ये फिल होने के बाद आपको सेव की बटन पे जो है वो कर देना है क्लिक। अब इसके बाद गाइज बहुत ही इंपॉर्टेंट चीज़ शुरू होती है जो कि है गाइज हमारी करंट कोर्स की इन्फॉर्मेशन, ठीक है। एंड यही इन्फॉर्मेशन सबसे इंपॉर्टेंट है, यहाँ पे ही सभी को जो चेंजेस है वो करना पड़ता है, ठीक है। अब अभी आपने एमबीए का फर्स्ट ईयर में जो एडमिशन है वो लिया है, तो आपका करंट कोर्स गाइज देखो यहाँ पे अगर आपने पहले फॉर्म भरा होगा तो यहाँ पे आपका ग्रेजुएशन का डिटेल्स जो है वो रहेगा, ठीक है। अगर किसी ने फॉर्म फिल नहीं किया है तो यहाँ पे कुछ भी नहीं रहेगा, अगर आपने फॉर्म फिल किया होगा तो यहाँ पे ग्रेजुएशन की डिटेल्स आपकी जो है वो रहेगी। तो सबसे पहले आपको क्या करना है, अगर यहाँ पे आपकी ग्रेजुएशन की डिटेल्स रहेगी तो सारी डिटेल्स को जो है वो डिलीट कर देना है, ठीक है। डिलीट के बटन पे क्लिक करके जो है वो डिलीट कर देना है। डिलीट क्यों करना है वो भी मैं आपको जो है बता देता हूँ। डिलीट इसलिए करना है गाइस because delete नहीं करोगे तो इस साल का कोर्स की डिटेल्स हम जो है वो नहीं डाल पाएंगे, ठीक है। एंड अभी हमारा कोर्स चेंज हो चुका है, पहले ग्रेजुएशन में कोई और कोर्स था एंड अभी पोस्ट ग्रेजुएशन में एमबीए में आ गया है, ठीक है। तो इसलिए सारी जो डिटेल्स है वो आपको डिलीट करना है। डिलीट करने के बाद गाइज यहाँ पे आपको admission year in current course, तो आपने एमबीए में कब एडमिशन लिया 2024 में, इस साल में, तो यहाँ पे आपको सिलेक्ट कर लेना है 24, ठीक है। फिर यहाँ पे आपको इंस्टीट्यूट स्टेट डालना है, तो महाराष्ट्र ही रहेगा या फिर कोई जो भी है वो। फिर यहाँ पे आपको डिस्ट्रिक्ट डालना है, आ, कौन सी सिटी में आपका, एंड फिर यहाँ पे आपको क्वालिफिकेशन लेवल, अभी एमबीए में है तो पीजी डालना, पोस्ट ग्रेजुएशन डालना पड़ेगा। स्ट्रीम क्या है अपना, मैनेजमेंट है, ठीक है।
फिर यहाँ पे आपको कॉलेज का जो नाम है वो डाल देना है, जैसे स्टूडेंट ने मॉडर्न कॉलेज डाला है, ठीक है। फिर यहाँ पे आपको कोर्स नेम डालना है, ठीक है, तो वो आपको यहाँ पे मिल जाएगा। एडमिशन कैसे हुआ है आपका, थ्रू कैप राउंड हुआ है या गवर्नमेंट कोटा, तो आपको जिनका भी कैप राउंड के थ्रू हुआ होगा यहाँ पे कैप राउंड का जो है वो आपको सिलेक्ट कर देना है। फिर आपको सीईटी में कितना परसेंटाइल मिला था वो आपको डालना है। सीईटी का जो आपको एडमिट कार्ड नंबर है वो आपको यहाँ पे डालना पड़ेगा, ठीक है। ईयर ऑफ स्टडी यहाँ पे आपको जो है वो फिर डालना है, ठीक है। अब ईयर ऑफ स्टडी क्या रहेगा आपका, ईयर ऑफ स्टडी आपका रहेगा फर्स्ट ईयर, ठीक है। तो यहाँ पे आपको फर्स्ट ईयर जो है वो सिलेक्ट कर देना है, ठीक है। अब जो फर्स्ट ईयर ये आपका कंप्लीट हो चुका है फिर होने का है, तो अभी एडमिशन लिया है, कंप्लीट थोड़ी होगा, परस्यूइंग होगा, ठीक है। तो आपको यहाँ पे परस्यूइंग पे जो है वो सिलेक्ट कर देना है, ठीक है। अ, फिर यहाँ पे पूछा इस प्रोफेशनल कोर्स, तो एमबीए प्रोफेशनल में आता है तो यहाँ पे प्रोफेशनल कोर्स डाल देना है। फिर इस एडमिशन थ्रू ओपन और रिजर्व कैटेगरी, तो कैटेगरी होगा तो कैटेगरी डालना है, ओपन से हुआ होगा तो जनरल यहाँ पे सिलेक्ट करना है। क्या आपके एजुकेशन में कोई गैप है, तो यहाँ पे आपको पूछा जाएगा, अगर गैप है तो जितने भी ईयर्स का गैप है वो आपको डालना है, अगर नहीं है तो ज़ीरो आपको यहाँ पे जो है वो डालना है। एंड मोड आपको रेगुलर डालना है, अगर आपने ऑनलाइन एमबीए नहीं कर रहे हो तो रेगुलर ही यहाँ पे जो है वो रहेगा। एंड जैसे ही ये सारी डिटेल्स डालोगे, यहाँ पे अपलोड कैप आईडी सर्टिफिकेट डालना है, तो कैप आईडी सर्टिफिकेट रहता है जिसमें हमें पता चलता है कि कॉलेज का उसमें स्टैम्प रहता है जिसमें लिखा होता है कि ये कॉलेज हमें जो है वो मिला है, तो वो कैप आईडी यहाँ पे हमें जो है वो डालना पड़ता है, ठीक है। ये डालने के बाद गाइस जैसे ही आप सेव करोगे तो आपको कुछ इस टाइप से जो है वो यहाँ पे ये वाली जो फील्ड है वो ऐड हो जाएगी, जिसमें क्या रहेगा, यहाँ पे आपका फर्स्ट ईयर रहेगा, यहाँ पे आपकी एडमिशन डेट जो कि रहेगी 24 इस साल की, ठीक है। यहाँ पे आपके कॉलेज का नाम रहेगा, कोर्स रहेगा, यूनिवर्सिटी रहेगी एंड कंप्लीटेड में यहाँ पे परस्यूइंग रहेगा, ठीक है। तो कुछ इस टाइप से आपको अपना जो है वो कर देना है, ठीक है। तो इस टाइप से ही आपका जो है वो दिखना चाहिए, ठीक है। ये होने के बाद फिर यहाँ पे आपको पास्ट क्वालिफिकेशन में भी जो चेंजेस है वो करना है। अब क्या करना है, ग्रेजुएशन की डिटेल्स हमने वहाँ से डिलीट कर दी थी एंड अगर आपने फिल नहीं किया कभी भी तो वहाँ पे रहेगी नहीं, ठीक है। तो फिर यहाँ पे आपको पास्ट क्वालिफिकेशन में अपना टेंथ का डिटेल, ट्वेल्थ का डिटेल एंड ग्रेजुएशन का डिटेल्स कुछ इस टाइप से जो है वो डालना है, ठीक है। पहले टेंथ का डालो, फिर ट्वेल्थ का डिटेल्स डालो एंड फिर ग्रेजुएशन का डिटेल्स आपको यहाँ पे जो है वो डालना है। जैसे स्टूडेंट का टेंथ था टू थाउजेंड फोर्टीन एंड फिफ्टीन में इसका टेंथ कंप्लीट हो चुका, ठीक है। फिर यहाँ पे ट्वेल्थ टू थाउजेंड अठारह में एडमिशन लिया एंड टू थाउजेंड नाइनटीन में ख़त्म हुआ। फिर यहाँ पे ग्रेजुएशन 2019 से 22 तक जो है वो ख़त्म हुआ, ठीक है। तो ऐसे आपको यहाँ पे जो भी आपकी डिटेल्स होगी अकॉर्डिंगली टेंथ, ट्वेल्थ एंड ग्रेजुएशन की जो डिटेल्स है वो डालना है। तो कुछ इस टाइप से आपको यहाँ पे अपनी जो ग्रेजुएशन की डिटेल्स है वो देखने को जो है वो मिल जाएगी, ठीक है। तो इसी टाइप से सेम टू सेम आपको जो है वो करना है, तो आपको scholarship आराम से जो है वो मिल जाएगी। यहाँ पे फिल करने के ऑप्शन आते हैं, टेंथ की डिटेल्स डालना है तो टेंथ पे क्लिक करो, ट्वेल्थ की डालना है तो ट्वेल्थ पे क्लिक करो, तो आराम से यहाँ पे जो है वो ऐड हो जाएगा। ऐड होने के बाद गाइज आपको सेव के बटन पे जो है वो कर देना है क्लिक। इसके ऊपर क्लिक करने के बाद गाइज यहाँ पे हॉस्टल डिटेल्स जो है वो पूछी जाएगी। अब अगर आपने हॉस्टल लिया है तो हॉस्टलर पे क्लिक करना, अगर आपने हॉस्टल नहीं लिया है तो डे स्कॉलर पे जो है वो क्लिक करना। हॉस्टलर को ज़्यादा थोड़ी scholarship जो है वो अकाउंट में आती है, डे स्कॉलर को थोड़ी कम आती है, ठीक है। यही डिफरेंस है। अगर लिया होगा हॉस्टल तो फिर आपको हॉस्टल का रिसिप्ट डालना पड़ेगा। ऐसे नहीं कि लिया तो नहीं है डाल देता हूँ थोड़ी पैसे तो मिलेंगे, ऐसा नहीं होता है, ठीक है। तो लिया होगा तो ही हॉस्टलर पे क्लिक करना, नहीं तो डे स्कॉलर पे क्लिक करके सेव कर देना, ठीक है। सेव होने के बाद गाइज हमारी जो प्रोफाइल है वो हंड्रेड परसेंट जो है वो कंप्लीट होना चाहिए। हंड्रेड परसेंट अगर कंप्लीट नहीं होगी तो कहीं ना कहीं गलती की होगी, तो वो गलती सही करके सेव करके प्रोफाइल हंड्रेड परसेंट जो है वो कंप्लीट कर देना, ठीक है। ये हंड्रेड परसेंट कंप्लीट होने के बाद गाइज आपको जो है वो आ जाना है फिर से होम पे, ठीक है। होम पे आने के बाद गाइज फिर यहाँ पे आपको जो है वो क्लिक कर देना है ऑल स्कीम्स पे, ठीक है। अब मैं आपको बताता हूँ कि कैसे आपको स्कीम्स के लिए जो है वो अप्लाई करना है, ठीक है। एंड अभी तक अगर आप वीडियो देख रहे हो गाइस तो वीडियो को लाइक ज़रूर से कर देना, because मैं ट्राई करता हूँ कि सभी की हेल्प करूँ एंड आपको कोई प्रॉब्लम ना आए तो लाइक करके जो भी आपको अगर वीडियो हेल्पफुल लगे होगा तो कमेंट में बता देना, ठीक है। तो प्रोफाइल कंप्लीट करने के बाद स्कीम के लिए अप्लाई करना है। अब कौन सी कैटेगरी के लिए कौन सी स्कीम होती है उसके ऊपर डिटेल वीडियो बनाया, लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी, वहाँ से देख लेना। यहाँ पे आपको सबसे पहले जो है वो डिपार्टमेंट चूज़ कर लेना है। डिपार्टमेंट चूज़ करने के बाद यहाँ पे स्कीम का नाम चूज़ करना है, ठीक है। कौन से कैटेगरी को कौन सा डिपार्टमेंट लगता है पूरा वीडियो में बताया, लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी, जाके चेक कर लेना, ठीक है। फिर यहाँ पे स्कीम का नाम सिलेक्ट कर देना है एंड यहाँ पे सर्च के बटन पे जो है वो कर देना है क्लिक। तो यहाँ पे आपको एक स्कीम जो है वो मिल जाएगी। फिर इसके आगे गाइज यहाँ पे आपको अप्लाई का बटन जो है वो मिल जाएगा, तो इसके ऊपर आपको जो है वो कर देना है क्लिक अप्लाई बटन के ऊपर, ठीक है। अप्लाई बटन के ऊपर क्लिक करने के बाद गाइज यहाँ पे आपको कुछ ऐसा दिखेगा, is this renewal application और नॉट. तो ये गाइज अभी हमारी जो रिन्यूअल एप्लीकेशन है वो नहीं रहेगी। क्यों? Because अभी हमारा जो कोर्स है वो चेंज हो चुका है, अभी हम फर्स्ट ईयर ऑफ एमबीए में हैं। अगर हम सेकेंड ईयर एमबीए में scholarship फॉर्म भरेंगे तो रिन्यूअल पे येस करेंगे, बट अभी हम फर्स्ट टाइम एमबीए का scholarship फॉर्म फिल कर रहे हैं तो यहाँ पे हम नो पे जो है वो क्लिक करेंगे, ठीक है। अगर आप फर्स्ट ईयर एमबीए का scholarship फॉर्म भरोगे तो इस दिस रिन्यूअल एप्लीकेशन में आपको नो के ऊपर जो है वो क्लिक करना है। फिर यहाँ पे आपको enter your last year Mahadbt application ID, ठीक है। तो यहाँ पे आपको लास्ट ईयर का अपना जो एप्लीकेशन आईडी है वो डालना पड़ेगा। अगर आपने इसके पहले कभी भी फॉर्म फिल नहीं किया होगा तो यहाँ पे ये ऑप्शन नहीं आएगा। अगर आपने इसके पहले फॉर्म फिल किया होगा तो आपको क्या करना है, आपको पोर्टल पे जो है वो आना है। पोर्टल पे आके गाइज यहाँ पे आपको माई अप्लाइड हिस्ट्री का जो ऑप्शन है वो मिलेगा। ये ऑप्शन पे क्लिक करके यहाँ पे जो आपकी लास्ट ईयर की scholarship होगी, ठीक है, जैसे ये लास्ट ईयर की जो scholarship होगी, यहाँ पे आपको ये एप्लीकेशन आईडी जो है वो मिलेगा, तो इसको इसको कॉपी करके आपको यहाँ पे जो है वो पेस्ट करना पड़ेगा, ठीक है। अगर आपने लास्ट ईयर भी scholarship का फॉर्म ग्रेजुएशन में भरा होगा तो, अगर नहीं भरा है तो फिर ये ऑप्शन नहीं रहेगा, ठीक है। फिर यहाँ पे आपको लिविंग सर्टिफिकेट जो है वो अपलोड कर देना है। डिक्लेरेशन सर्टिफिकेट यहाँ पे आपको जो है वो डाल देना है, जो कि मैंने मेरे ऐप में फ्री मटेरियल्स में डाल दिया, वहाँ से डाउनलोड करके भर के आप यहाँ पे जो है वो अपलोड कर सकते हो। फिर यहाँ पे आपको पूछा जाएगा have you applied for any other scholarship, तो चुपचाप यहाँ पे नो के बटन पे क्लिक कर देना, ठीक है। फिर अगर आप कैटेगरी स्टूडेंट हो गए तो आपको कास्ट वैलिडिटी के बारे में पूछा जाएगा, अगर ई डब्ल्यू एस से हो गए तो वो पूछा जाएगा। तो जो भी आपने पहले ऑप्शन चूज़ किए होंगे उसके अकॉर्डिंग यहाँ पे आपको ऑप्शन जो है वो आएगा। अगर आप कैटेगरी स्टूडेंट हो तो राशन कार्ड के बारे में भी पूछा जाएगा, तो वो आपको यहाँ पे डालना पड़ेगा। एंड फिर पूछा है कि how many boys child including you, तो जितने भी आप बॉयज़ हो अपने घर में, आपके पेरेंट्स के बच्चे, तो उसके बारे में यहाँ पे आपको जो है वो डालना है, ठीक है। एंड फिर ये सब अपलोड करने के बाद सेव के बटन पे कर देना है क्लिक। इसके ऊपर क्लिक करने के बाद गाइज यहाँ पे आपको अपना पूरा जो फॉर्म है वो देखने को मिलेगा। तो वो फॉर्म जो है वो अच्छे से एक बार पूरा प्रीव्यू कर लेना, देखना कि सारी जो इन्फॉर्मेशन है वो सही से जो है वो अपलोड की है या फिर नहीं। जो डॉक्यूमेंट्स अपलोड किए होंगे वहाँ से ये डॉक्यूमेंट यहाँ पे आप जो है वो व्यू कर सकते हो। सब सही लगता है तो ये चेक बॉक्स पे जो है वो टिक कर देना एंड सबमिट के बटन पे जो है वो कर देना क्लिक। सबमिट जैसे ही आप करोगे तो यहाँ पे सक्सेस का जो मैसेज है वो आ जाएगा। इसके ऊपर ओके के ऊपर जो है वो कर देना क्लिक एंड इस टाइप से गाइज आपका जो scholarship है फॉर्म जो है वो सबमिट हो जाएगा। सबमिट होने के बाद गाइज क्या करना है, आपको यहाँ पे आना है एंड यहाँ पे आने के बाद गाइज आपको जो है वो माई अप्लाइड स्कीम्स के ऊपर जो है वो चले जाना है। एंड जैसे ही आप सबमिट करोगे तो यहाँ पे गाइज आपको अंडर स्क्रूटिनी में आपका जो फॉर्म का स्टेटस है वो देखने को मिलेगा अंडर स्क्रूटिनी, ठीक है। तो इस टाइप से आपको अपना जो फॉर्म है वो भर देना है एंड यहाँ पे फिर आपको डिटेल्स देखने को मिलेगी। यहाँ पे आपको एक व्यू फॉर्म का जो ऑप्शन है वो भी मिलेगा, जिसके ऊपर क्लिक करके आप अपना जो फॉर्म है वो भी जो है वो देख पाओगे। अगर उस फॉर्म का प्रिंट निकाल के कॉलेज में सबमिट करना है तो व्यू फॉर्म पे क्लिक करके प्रिंट निकाल के जो scholarship फॉर्म अभी हमने प्रिंट निकाला वो एंड जो डॉक्यूमेंट्स उसके साथ अपलोड किए वो कॉलेज में जाके जो है वो देना पड़ता है। कुछ कॉलेज बोलते हैं दो, कुछ बोलते हैं नहीं दो। तो अगर आपको कॉलेज बोलता है कि scholarship फॉर्म जो आपने सबमिट किया है वो कॉलेज में सबमिट करना है तो सबमिट कर देना, नहीं तो मत करना है, ठीक है। तो कुछ इस टाइप से गाइज आपको अपना जो scholarship फॉर्म है वो फिल करना है। सारी स्टेप्स मैंने आपको जो है वो डिटेल में बताई है, बस स्टेप बाय स्टेप फिल कर देना, कोई प्रॉब्लम नहीं आएगा एंड आराम से आपको अपने जो scholarship का अमाउंट है वो भी मिल जाएगा, ठीक है। इसके अलावा कुछ भी डाउट होगा तो डायरेक्ट कॉल का ये जो सेशन है वो ले सकते हो, लिंक आपको इसके डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी। जो भी डाउट होगा वो आप मुझे डायरेक्टली जो है वो पूछ सकते हो, ठीक है। तो फिलहाल गाइस इस वीडियो में इतना ही, मिलते गाइस ऐसी और एक इन्फॉर्मेटिव वीडियो में।